मैं है इस्रामदिन खार और आप देखे रहे हैं प्रहाटेंज एक मेडिकल इस्टोर वाले को सस्ता और ग्रहाकों को उधार दवा देना उस वक्त महेंगा पड़ गया जब कडोस के medical store वाले ने सस्ता और उधार दवान देने पर हैत्रास जताते हुए इस medical store वाले की पिटाई कर दी मामला कल्यान के पढगा मार्ग बाप गाओ के जैमलहार नगर का है जहां लाली राम चौधरी एक मेडिकल इस्टोर चलाते हैं और इनके पास में ही दो भाई हैं योगेश और विठल चकूर इनका भी एक मेडिकल इस्टोर है मगर ज्यादा ग्रहक लाली राम चौधरी के मेडिकल इस्टोर पर आते हैं कि ये ग्रहकों को सस्ते में दवा और जरूरत मंदों को उधार भी दे देते हैं जिसकी वज़ा से योगेश और विठल चकोर के यहां ग्रहक नहीं जाते हैं इसी बात को लेकर दोनों भाई योगेश और विठल ने लाली राम चौधरी के मेडिकल इस्टोर पर हमला कर दिया CCTV में आप देख सकते हैं कि किस तरह से मेडिकल इस्टोर में मारपीट हो रही है लाली राम चौधरी ने परणखा पुलिसी स्टेशन में दोनों भाईयों के खिलाफ योगेश और विठल चकोर के खिलाफ शिकायत भी दर्ज कराई है यह मेडिकल वाले दोनों भाई आये थे अब भाई को और मुझे मारा मारी किये और दुकान पर तोड़ फोड़ दिया है यह इसकी वज़े से हुआ कि उसके कस्टमर उसके पास कस्टमर नहीं जाता है तोड़ी दवाई देते हैं और अच्छी क्वालिटी की अपने बास है और किसी को उदारी भी देते है और किसी को किसी कवार पैसा नहीं जाता है तो उन्होंने एंसे दिया है आगे की कारवाई यदिते को हुए